जैसा कि आप देख रहे हैं, हरिद्वार मनसा देवी मंदिर के पहाड़ियों पर चढ़ाई का एक झलक धरातल से लगभग 1800 मीटर की ऊंचाई पर है। यहाँ पर चढ़ जाने की तीन मार्ग हैं। एक तो प्लेन रोड से आप जा सकते हैं, दूसरी आप सीढ़ियों की मदद से जा सकते हैं, तीसरी ऊपर ट्रॉली जो देख रहे हैं उस ट्रॉली के माध्यम से जा रहे हैं। धरातल से करीब 1800 मीटर की ऊंचाई पर ये स्थित है हरिद्वार के मनसा देवी मंदिर। हरिद्वार ज़िले में ही, हरिद्वार प्रॉपर हरिद्वार में ही स्थित है। तो मैं अपना रोड मार्ग चुनता हूँ, चुन, चुना हूँ और उसके द्वारा कुछ दूर बढ़े तो एक बाइक वाले भाई साहब मिले, बोले कि आप पचास रुपया दो, मैं ऊपर तक छोड़ दूँगा। तो उसी के बाइक पर सवार हो गया हूँ और सवार होते हुए आगे बढ़ रहे हैं। देखिए ये ऊंचाई पर चढ़ रहे हैं, कैसे कैसे लोग पैदल भी जाते हैं, पैदल मार्च करते हुए। करीब करीब यहाँ पर चढ़ने में जो समय लगता है पैदल, करीब पौन घंटा का समय, मतलब 45 मिनट की समय लगती है। और ये पहाड़ियों की झलक आप देख सकते हैं। पहाड़ियों के बीचों बीच रोड बनाई गई है। यहाँ पर ऑटो नहीं चलते हैं, ऑटो रिक्शा वगैरह कुछ जाने के अलाउ नहीं होती है। केवल बाइक से आप जा सकते हैं, स्कूटी हो, विक्की हो, मोटरसाइकिल हो, आदि आदि, टू व्हीलर से आप जा सकते हैं। कुछ लोग पैदल भी जाते हैं। और ये देख रहे हैं आप ट्रॉली का एक झलक, देखिए फिर से ट्रॉली कैसे जाते हैं। और पहाड़ को काट करके समतल भूमि बना करके इसको रोड बनाया गया है। ट्रॉली आप बार बार ट्रॉली देखते होंगे। ये ट्रॉली की, ट्रॉली के जो वायर की लंबाई है ये लगभग लगभग 2000 मीटर वायर है। इस वायर पर ट्रॉली चलती है और ट्रॉली आगे की ओर बढ़ते हैं। ठीक, तो आगे देखिए हम बढ़ते हैं। यहाँ पर बीच बीच में आराम करने के लिए भी व्यवस्था की गई है। वहाँ पर लिखा हुआ है कि लूट खसोट पॉकेट मारों से सावधान, तो ये तो हर जगह लिखी हुई होती है। और हम ठहरे बिहार के, तो इन सबसे तो पहले ही सावधान रहते हैं। इतना होशियार व्यक्ति कहाँ मिलेंगे आपको। फिर देखिए ट्रॉली, ये आगे जो बाल आपको बीच बीच में दिखाई दे रहे होंगे, ये एक बाइक, बाइक वाले भाई साहब हैं। इन लोगों का यहाँ पर यही मतलब क्या कहिए, इसका धंधा ये है कि जो भी पर्यटक आते हैं या श्रद्धालु आते हैं, ऊपर इसको ले जाना और वहाँ तक इसको छोड़ना, उसके बदले में ये अपना कुछ किराया लेते हैं। पचास रुपया जाने का, फिर उधर से आने का पचास रुपया। बीच बीच में यात्री पड़ाव का भी जगह बनाया गया है, यहाँ पर आप बैठ कर के आराम कर लीजिए, ठंडा लीजिए और फिर उसके बाद जाइएगा। आगे देखिए लगभग लगभग हम अंतिम पड़ाव की ओर बढ़ रहे हैं, लेकिन यहाँ पर एक और तीखा मोड़ और सामने दोनों तरफ से बाउंड्री वाल। कल्पना कीजिए कि यदि यहाँ से किसी भी प्रकार की यदि मिस्टेक हुई और गिर गए तो हम 2000 मीटर नीचे जा कर के रुकेंगे। तो इसलिए बड़ी सावधानी होती है। मुझे तो पहले बाइक दे रहे थे कि आप चले जाइए, मैंने कहा कि नहीं, आपको चलाना पड़ेगा, आप चलिए साथ में, मैं इस पर नहीं चला सकता हूँ और उतने अच्छे मैं बाइकर्स भी नहीं हूँ। और ये मेरा तो मन कर रहा था ट्रॉली पर चढ़े, फिर समय कम होने के कारण ट्रॉली का माध्यम मैंने नहीं अपनाया और ना सीढ़ी के माध्यम, सीढ़ी तो जानलेवा माध्यम है, कैसे उससे जाते हैं। तो अब हम अंतिम पड़ाव पर आ चुके हैं और देखिए धीरे धीरे बैक अंतिम बाइक अंतिम पड़ाव की ओर जाते हुए। धन्यवाद।